Hello everyone, welcome to Target IES. My name is Mahendra Niranjan and I have secure All India rank 80 in GATE 2016. हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? सिग्नल्स एंड सिस्टम्स पढ़ रहे हैं। ये कौन सा लेक्चर है? सेवन्थ लेक्चर है। तो इससे पहले जो हमने सिक्स लेक्चर पढ़ा था उसमें क्या पढ़ा था? उसमें हमने देखा था कि even even and odd signal क्या होते हैं, उसके देख लिए थे। अगर कोई डायग्राम दिया हुआ है, हमको फंक्शन दिया हुआ है, उससे even signal and odd signal कैसे फाइंड करना है। क्या होता है even signal? X of t equal to x of minus t हो जाए, यानी कि कोई एक फंक्शन है उसमें टाइम रिवर्सल लगा देंगे और उसके बाद वो सेम फंक्शन मिल जाए तो वो क्या हो जाएगा? इवन फंक्शन हो जाएगा। ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं लास्ट लेक्चर में। और क्या पढ़ा था? अगर x of t equal to minus of x of minus t हो गया तो क्या हो जाएगा? वो फंक्शन हो जाएगा ऑड फंक्शन। ये दोनों चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अगर कोई फंक्शन है वो दोनों वो फंक्शन इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो वो फंक्शन क्या हो जाएगा? ना ही तो वो इवन रहेगा, ना ही क्या रहेगा, ऑड रहेगा। अब हम क्या कर रहे थे लास्ट लेक्चर तक कि कोई ग्राफ दिया रहेगा हमको या फंक्शन दिया रहेगा, उससे हम निकाल रहे थे कि इवन क्या होगा, इवन फंक्शन क्या होगा एंड ऑड फंक्शन क्या होगा। और किसी फंक्शन का इवन पार्ट निकालना है या ऑड पार्ट निकालना है जो ना तो इवन है ना ही ऑड है, तो क्या होता था? Even part equal to x of t plus x of minus t divided by two. ये भी हम ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं और इसके न्यूमेरिकल भी कर चुके हैं। अगर ऑड पार्ट निकालना है तो क्या हो जाएगा? X of odd part of t equal to x of t minus of x of minus t divided by two. ये हम दोनों चीज़ें लास्ट लेक्चर देख चुके लास्ट लेक्चर तक देख चुके हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे आगे कि अगर कोई ऐसा फंक्शन दिया है जिसका हम ग्राफ प्लॉट नहीं कर सकते या हमको थोड़ा टफ पड़ेगा ग्राफ ग्राफ प्लॉट करना, तो हम उससे डायरेक्टली कैसे पता करेंगे कि वो फंक्शन इवन है या ऑड है, या उसका इवन पार्ट या ऑड पार्ट कैसे निकालेंगे वो देखेंगे आज। और उसके बाद हम क्या करेंगे कंटिन्यू हमारा Periodic and aperiodic signal. तो हमारे कौन कौन से क्लासिफिकेशन हो जाएंगे? पहले हम causal, non causal and anti causal पढ़ चुके हैं, even and odd last lecture में पढ़ चुके हैं, और आज क्या पढ़ेंगे Periodic and aperiodic signal. तो अभी कंटिन्यू करते हैं इवन एंड ऑड के न्यूमेरिकल। अभी क्या हमको ये वाला न्यूमेरिकल दिया हुआ है, क्या हुआ? X of t equal to two minus five t plus four t square. इसको हम सिग्नल को ड्रॉ करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा उसकी, क्योंकि वैल्यू निकालने की पड़ेगी हर एक टी पर, देन हम उसको प्लॉट करेंगे। अब बिना प्लॉट किए हम डायरेक्टली कैसे पता करेंगे कि कोई फंक्शन इवन है या ऑड है? अगर दोनों नहीं है तो उसका even part and odd part कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले देखो एक्स ऑफ एक्स ऑफ टी हमको दिया हुआ है, हमको क्या कि, किसकी जरूरत है? एक्स ऑफ माइनस टी, यानी टी की जगह माइनस टी पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा? Two minus of five of minus t plus four minus t का स्क्वायर। इसको क्या ओपन कर देंगे तो क्या हो जाएगा? Two plus five t plus four t square. तो ये क्या आ जाएगा? एक्स ऑफ माइनस टी आ गया, x of t minus t आ गया एंड एक्स ऑफ टी आ गया। अब इवन क्या होता है? X of t equal to x of minus t. अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो क्या हो जाएगा, इवन सिग्नल हो जाएगा, and x of t equal to minus of x of minus t हो गया तो क्या हो जाएगा, ऑड सिग्नल हो जाएगा। ये ऑड, ये इवन। अब क्या करेंगे, इसमें t equal to one put करते हैं पहले दोनों में। T इक्वल टू वन पे क्या वैल्यू आ रही है इसको देख लेते हैं। तो x ऑफ वन क्या हो जाएगा, इसको अगर एक्स वन बोल दें तो क्या हो जाएगा, एक्स ऑफ वन क्या हो जाएगा, two minus five plus four, क्योंकि वन पुट करेंगे तो यही आएगा, तो कितना हो जाएगा, चार और दो छः माइनस एक पाँच, कितना वन बचेगा। अब एक्स वन ऑफ वन निकाल रहे हैं, अगर इसमें वन पुट कर दें, x one of t equal to x of minus t लिया हुआ है, है ना, कंफ्यूज मत होना आप लोग। तो क्या हो जाएगा, एक्स वन ऑफ टी इसमें पुट करेंगे तो कितना, two plus five plus four equal to कितना हो जाएगा, चार पाँच चार, चार पाँच नौ दो ग्यारह, इतना हो गया। यानी कि इसमें ना ही तो ये कंडीशन आ रही कि x of t equal to कितना, ना ही तो एक्स ऑफ माइनस टी है, यानी ये वाली कंडीशन भी सेटिस्फाई नहीं है, और क्या नहीं है, x of t equal to minus of x of minus t, ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही। यानी कि ना ही तो ये जो सिग्नल दिया है वो क्या है, ना ही इवन है एंड ना ही क्या है ऑड है, दोनों नहीं है। तो अब इसके इवन एंड ऑड पार्ट निकालना है तो क्या करना पड़ेगा हमको, हमारा जो फॉर्मूला है क्या है इवन पार्ट का formula, x of even of t equal to x of t plus x of minus t divided by two. अब इधर पुट कर देंगे दोनों की वैल्यू, क्या हो जाएगा, एक्स ऑफ टी की वैल्यू कितनी है, two minus five t plus four t square plus उसकी वैल्यू कितनी है एक्स ऑफ माइनस टी की, ये वाली वैल्यू, तो कितनी हो जाएगी, two plus five t plus four t square, five t से five t cancel, divided by कितना टू हो जाएगा। ऊपर क्या करेंगे, सबको ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा, four plus eight t square by two, two common ले लेंगे तो कितना बचेगा, two plus four t square. तो ये क्या आ जाएगा, कितना आ गया हमारा even part, x even equal to even of t equal to two plus four t square, ये आ गया। अब इसी का ऑड पार्ट निकालना है तो क्या हो जाएगा, x odd part of t equal to two minus five t plus four t square, ये क्या हो गया, एक्स ऑफ टी हो गया। Then minus of x of minus t, x of minus t की वैल्यू कितनी है, इतनी, कितना बचेगा, two plus five t plus four t square divided by कितना हो जाएगा, टू। माइनस का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना बचेगा, two minus five t plus four t square minus two हो जाएगा, माइनस फाइव टी हो जाएगा, माइनस फोर टी स्क्वायर हो जाएगा डिवाइडेड बाय टू। तो फाइव, फाइव टी सेम रहेगा, four t square and two cancel हो जाएगा, four t square and two, ये कितना माइनस फाइव टी, ये भी माइनस फाइव टी, तो कितना हो जाएगा टेन फाइव, टेन टी हो जाएगा। तो कितना minus ten t divided by two, ये फाइव टाइम कटेगा तो एक्स ऑफ ऑड पार्ट जो आएगा वो कितना आ जाएगा, फाइव टी आ जाएगा, माइनस फाइव टी आएगा, है ना, माइनस रहेगा क्योंकि इधर माइनस आएगा, ये भी माइनस की वैल्यू है, ये भी माइनस की वैल्यू है, तो इधर माइनस आ जाएगा एंड इधर कितना माइनस फाइव टी बचेगा। तो क्या निकल गया, अगर कोई सिग्नल पहले हमने देख लिया इवन है कि ऑड है, अगर इवन और ऑड दोनों नहीं है तो उसका even part and odd part अगर निकालने को बोल रहा है तो निकालना है, तो कैसे निकालना है, ये दोनों फॉर्मूले से निकालना है। इवन इतना हो गया एंड ऑड पार्ट वाला फॉर्मूला इधर हमने जो लगाया, तो दोनों के फॉर्मूले वैल्यू पुट करके और हम उसको निकाल लेंगे। अभी आगे और और कंटिन्यू करते हैं कि कोई फंक्शन अगर एक्सपोनेंशियल फंक्शन दिया है उसका हमको पता करना है कि वो इवन है कि ऑड है, वो और देख लेते हैं एक न्यूमेरिकल। अब हमको क्या दिया है कि x of t equal to e to the power minus t दिया हुआ। अब क्या करना है, इसका even and odd part check करना है कि इवन है कि ऑड है फंक्शन। तो क्या करना पड़ेगा, एक्स ऑफ माइनस टी कितना हो जाएगा, x of minus t equal to e to the power कितना टी बचेगा। ये समझ गए आप लोग। अब ये देखो, अगर मैं इसको एक्स वन से रिप्लेस कर दूं, एक्स वन ऑफ टी से, तो टी इक्वल टू वन पे वैल्यू निकालूंगा, तो x of one equal to e to the power minus one and x one of one equal to कितना हो जाएगा, ई टू the power one. तो क्या ये दोनों फंक्शन इक्वल हैं? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये क्या हो रहा है, वन बाई ई हो रहा है एंड ये क्या हो रहा है, वन ओवर ई हो रहा है अकेला। तो क्या हो गया, एक्स ऑफ टी क्या not equal to to x of minus t, यानी इवन तो नहीं है। एंड ऑड कैसे पता करेंगे, x of t equal to minus of x of minus t. क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? नहीं हो रही, क्योंकि ये वाली भी पॉजिटिव वैल्यू है, ये वाली भी पॉजिटिव है, इधर तो निगेटिव नहीं हो रहा, तो ये वाली कंडीशन भी सेटिस्फाई नहीं हो रही। अब क्या हो गया, तो ये फंक्शन जो हो गया हमारा एक्सपोनेंशियल, वो क्या हो गया, ना ही तो इवन हुआ ना ऑड हुआ। अब इसके क्या फाइंड करने हैं हमको, even part and odd part. कैसे फाइंड करेंगे, x of even of t equal to e to the power क्या होता है, x of t plus x of minus t divided by two. Put कर देंगे वैल्यू, एक्स ऑफ टी की वैल्यू कितनी है, e to the power minus t plus e to the power t divided by कितना हो जाएगा, टू। अब अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री का कुछ याद आ रहा होगा तो इसको क्या बोलते हैं, cos hyperbolic of t. Cos hyperbolic है, कॉस हाइपरबोलिक बोलते हैं ना, ई टू द पावर क्या, अगर इसको इस टाइप से लिख दें e to the power t plus e to the power minus t divided by two, तो ये क्या होता है, ये होता है cos hyperbolic t. Hyperbolic function हम लोगों ने पढ़ा ना ट्रिग्नोमेट्री में, अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो मैथमेटिकल का, तो मैथमेटिक्स जो हमने पढ़ा उसमें, तो अभी हम अगर नहीं पता चल रहा है आपको तो आगे पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। अभी जस्ट बेसिक्स है क्या है कि इसको कैसे रिप्रेजेंट कर देते हैं। कभी कभी क्या होता है ऑप्शन में इस टाइप के दे देगा कि इवन पार्ट इसका ये होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ कॉस हाइपरबोलिक की वैल्यू क्या होती है, तो आप यहाँ तक पहुँच जाओगे। बट आपको अगर ये नहीं पता कि इसकी वैल्यू इस टाइप से भी लिख सकते हैं इसको, तो आपके आंसर तक पहुँच गए बट आपको आंसर मालूम नहीं चल रहा, तो ये डाउट हो जाता है। इसलिए बेसिक्स क्लियर होना चाहिए। कैसे कॉस हाइपरबोलिक को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, e to the power t plus e to the power minus t divided by two. अब इसका ऑड पार्ट निकालते हैं। ऑड पार्ट कैसे निकालेंगे, x of odd equal to odd part of t x of t minus of x of minus t divided by two, इससे निकालेंगे, वैल्यू पुट कर देंगे तो कितना आएगा, एक्स ऑफ टी की वैल्यू कितनी थी, e to the power minus t minus of e to the power t divided by two. अब अगर इसमें से क्या माइनस कॉमन ले लें, माइनस कॉमन ले लेंगे तो क्या आएगा, e to the power t minus of e to the power minus t divided by two. अब इसको क्या बोलते हैं, ये वाला होता है sine hyperbolic t, sine hyperbolic इसको रिप्रेजेंट करता है ना, e to the power t minus of e to the power minus t divided by two. तो क्या हो जाएगा, x odd part of t equal to minus of sine hyperbolic t. तो कभी कभी न्यूमेरिकल में इस टाइप के ऑप्शन भी दिए गए हैं, है ना, आप इतना जरूर याद रखना, क्योंकि ये जो न्यूमेरिकल ना ये GATE में ऑलरेडी आ चुका है। क्या हुआ था, एक बार तो सेम ऑप्शन दे दिए थे ये वाले, अब क्या होगा अगर वो सेम क्वेश्चन रिपीट कर देंगे तो, तो गलत हो जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, क्वेश्चन सेम रखा बट ऑप्शन को इस टाइप से लिख दिया कि इवन पार्ट ये होगा, ऑड पार्ट ये होगा, इस टाइप का ना लिख के इस टाइप का दे दिया उन्होंने ऑप्शन में, ठीक है। तो आप लोगों को बेसिक पता है कि हाँ साइन हाइपरबोलिक की वैल्यू क्या होती है, तो आप लोग इजीली आंसर तक तो यहाँ से पहुँच ही जाओगे, लेकिन आपको आंसर मैच करने के लिए आपको ये इसकी वैल्यू पता होना चाहिए, तो आप डायरेक्टली ऑप्शन पर टिक मार दोगे और आगे बढ़ जाओगे। तो समझ में आ गया कि क्या कैसे निकालना है, कैसे करना है। अभी क्या न्यूमेरिकल है, even and odd parts of u of t, यानी यू ऑफ टी कोई एक फंक्शन है, can be represented in terms of x of t, यानी यू ऑफ टी कोई एक फंक्शन है, उसको क्या, उसके इवन एंड ऑड पार्ट किसमें लिखना है हमको, in terms of x of t में लिखना है। तो ऑप्शन क्या क्या दिए हुए हैं हमको, ए ऑप्शन दिया हुआ है one by two comma x of by two x of t by two, B option क्या दिया हुआ है minus one by two comma one by two x of t, C option क्या दिया हुआ है minus one by two comma x t by two, and D option दिया हुआ है minus one by two comma minus of x t by two, sorry ये माइनस नहीं प्लस होगा, है ना। तो ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं। अब इसको क्या बोलना है हमको कि यू ऑफ टी को किसके फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, एक्स ऑफ टी के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। किस कौन क्या रिप्रेजेंट करना है, उसके इवन एंड ऑड पार्ट्स। अभी क्या करेंगे, इसको कैसे लिखेंगे, इवन पार्ट निकालने के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, पहले यू ऑफ टी क्या होता है, यू ऑफ टी क्या होगा, यहाँ से हो जाएगा ये। अब यू ऑफ माइनस टी क्या होगा, इस टाइप का सिग्नल होगा, इसकी वैल्यू कितनी रहेगी वन, इसकी भी क्या है वन, यू ऑफ टी यही होता है ना, तो ये क्या हो गया यू ऑफ माइनस टी, तो यू ऑफ टी आ गया, यू ऑफ माइनस टी आ गया। अब क्या करना है, इवन पार्ट निकालने के लिए क्या करना है, दोनों को ऐड करना है, डिवाइड बाय टू करना है, यानी कि even part of u of t क्या हो जाएगा, u of t plus u of minus t divided by two. अब ये देखो इन दोनों को ऐड कर देंगे तो किस टाइप का फंक्शन बन जाएगा, नेगेटिव वैल्यू के लिए इसकी वैल्यू कितनी है, वन, नेगेटिव वैल्यू के लिए इसकी वैल्यू वन, पॉजिटिव वैल्यू के लिए इसकी वैल्यू कितनी है, वन। तो क्या एक कांस्टेंट फंक्शन आ जाएगा वन का, वन का। तो क्या हो गया ये, u of t plus u of minus t. तो कितनी आ गई इसकी वैल्यू, ऊपर वाले की वैल्यू वन डिवाइडेड बाय टू, यानी कि इवन पार्ट कितना आ गया, u of t equal to half आ गया। तो हमारे पास कौन कौन से ऑप्शन दिए थे, चार ऑप्शन दिए थे। चार में से जिसकी वैल्यू नेगेटिव आ रही थी वो वाले तो हट गए। अभी कौन सा बचा, ए ऑप्शन बचा एंड डी ऑप्शन बचा। तो अभी इवन ऑड पार्ट भी निकाल लेते हैं, यानी हमको दोनों पार्ट निकालने पड़ेंगे तभी ऑप्शन हमारा सही आएगा, क्योंकि अभी क्या है फिफ्टी परसेंट ऑप्शन तो गए बट फिफ्टी परसेंट फिर भी रह गए। तो अभी ऑड पार्ट निकालने के लिए क्या करना है, दोनों को माइनस कर देंगे ऑड पार्ट निकालने के लिए। तो क्या माइनस होता है, x of t minus u of odd equal to u of t minus of u of minus t divided by two, यानी कि इसमें क्या है निगेटिव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो क्या सिग्नल बन जाएगा, ये क्या है यू ऑफ टी है, सॉरी एक बार अच्छे से ड्रा कर लेते हैं। ये कोई यू ऑफ टी हमारा फंक्शन है, इसकी वैल्यू कितनी है वन है। यू ऑफ माइनस टी की कितनी है, यू ऑफ माइनस टी इस टाइप का है। अगर इसमें माइनस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कि ये एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। यानी कि अब इसको कैसे ड्रॉ करेंगे, ये इस टाइप का बन जाएगा, इस टाइप का minus one u of minus of u of minus t, इस टाइप का बन जाएगा। अब दोनों को जब हम क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या बन जाएगा, ये किस टाइप का फंक्शन आ जाएगा, इसको एंड इसको, तो किस टाइप का फंक्शन बन जाएगा ये, ये क्या है सब्सट्रैक्ट करना मतलब अब क्या हो गया, दोनों को ऐड करना है। क्यों, क्योंकि इसकी वैल्यू तो हमने निकाल ली ना, minus u of minus t, तो इसको कैसे लिख देंगे, प्लस एन इस टाइप से लिख सकते हैं इसको, माइनस यू ऑफ। तो अब इन दोनों को क्या ऐड कर देंगे तो किस टाइप का फंक्शन बन जाएगा ये, इस टाइप का। ये समझ गए आप लोग, इसकी ये क्या है टी एंड ये क्या रहेगा u of t minus plus minus of u of minus t, ये आ गया। अब ये देखो इसकी वैल्यू इधर कितनी वन, इधर कितनी माइनस वन। अब क्या करना है हमको डिवाइड बाय टू करना है, तो ये कितना हो जाएगा टू, और इसी के ये क्या है, अगर ये वन रहेगा इतना तो यही तो क्या है हमारा एक्स ऑफ टी यही है ना जो हमको दिया हुआ था, ये वन वन है माइनस वन है, तो क्या हो जाएगा ये, यही तो एक्स ऑफ टी है, तो u odd part of t कितना हो जाएगा, इसको किससे एक्स ऑफ टी से रिप्लेस कर देंगे, डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा टू, तो यही क्या हो गया हमारा ऑड पार्ट हो गया। तो क्या ऑप्शन हो जाएगा ये, ये ऑप्शन हमारा राइट आंसर आ जाएगा। समझ गए आप लोग ये ऑप्शन कैसे आया।
क्या किया पहले, पहले क्या किया, यू ऑफ टी को निकालना है हमको। तो यू ऑफ टी को निकालने के लिए यू ऑफ टी का क्या रिवर्सल निकालना पड़ेगा। इवन पार्ट के लिए दोनों को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। ऑड पार्ट के लिए दोनों को क्या करना पड़ेगा, सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो ऐड करेंगे तो क्या आ रहा था, एक कांस्टेंट फंक्शन आ रहा था, कांस्टेंट फंक्शन आ रहा था, उसको डिवाइड बाय क्या कर दिया टू, क्योंकि कितना है फॉर्मूले डिवाइड बाय टू होता है, तो एक पार्ट आ गया। अब ऑड पार्ट निकालेंगे तो वो इस टाइप का आएगा, सेम सिमेट्री का आएगा, सेम सिमेट्री का आएगा, लेकिन एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो वो क्या हो गया, हाफ हो गया, हाफ एक्स बाई टू। तो ये ऑड पार्ट हो गया, ये इवन पार्ट हो गया, वही तो हमको निकालना था। ये GATE में 2005 में आईआईटी बॉम्बे ने पूछा था। तो आईआईटी बॉम्बे मतलब क्या है, आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछेगा, आपको कभी ये नहीं पूछेगा कि कैलकुलेशन वाले ज़्यादा पूछ ले या कुछ टाइप के, वो भी आएंगे बट जो उनका परसेंटेज रहेगा आने का वो कम रहेगा, बट आपके ज़्यादा चांसेस किसके हैं कि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आएंगे आपके, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आप एकदम आराम से कर लोगे। तो ये आपका क्या हो गया, इवन एंड ऑड फंक्शन देख लिया हमने। अब हम क्या देखेंगे, Periodic एंड Aperiodic सिग्नल देखेंगे, कैसे फाइंड करना है, अगर Periodic है तो फाइंड कैसे करना है, टाइम पीरियड वगैरह उसका, वो हम सब अभी देख लेते हैं, उसके बाद हम उसके न्यूमेरिकल करेंगे। अभी हम क्या देख लेते हैं, Periodic एंड Aperiodic सिग्नल। तो सबसे पहले Periodic सिग्नल क्या होता है। Periodic सिग्नल मतलब वो सिग्नल जो क्या होगा, एक सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम के बाद अपने आप को क्या रिपीट करे, यानी कि सिग्नल क्या हो, रिपीट हो कुछ टाइम के बाद। जैसे कि कोई एक साइनसॉइडल फंक्शन समझ लो, एक साइन वेव दी हुई है आपको इस टाइप का। अब ये क्या हो रहा है देखो, इस टाइप का साइन वेव दी है, या माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। साइकिल कहाँ से स्टार्ट हो रही है, यहाँ से यहाँ, यहाँ तक आने के बाद क्या हो रहा है, क्या, क्या हो रहा है, पहले इंक्रीज कर रहा है, देन डिक्रीज कर रहा है, देन फिर आके कहाँ हो रहा है, जीरो हो रहा है। अब उसके बाद क्या हो रहा है कि जो कंडीशन यहाँ पर थी वही सेम कंडीशन यहाँ पर आ गई, यानी यहाँ से क्या हो रहा है, सेम इंक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, देन फिर क्या हो गया, जीरो। यानी कि एक साइकिल कहाँ पर कंप्लीट हो रही है, इधर तक, इधर तक। इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, टोटल टाइम टू पाई, यानी कि जैसे ही टू पाई आएगा वो क्या हो जाएगा, साइकिल रिपीट करने लगेगी। तो क्या हो जाएगा, ये Periodic सिग्नल हो जाएगा। तो आप लोग मतलब Periodic सिग्नल का मतलब समझ गए क्या है। बेसिक, बेसिक क्या है कि कोई सिग्नल है वो क्या होगा, एक सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम के बाद फिर से रिपीट होगा, फिर से रिपीट होगा। जब वो रिपीट हो रहा है बार बार तो क्या हो जाएगा, वो Periodic सिग्नल हो जाएगा। ठीक है, ये क्या हो गया, उसका बेसिक्स हो गया। अब हम उसका देख लेते हैं कि टाइम पीरियड वगैरह एंड Periodic सिग्नल किस टाइप का होता है, कौन कौन सा सिग्नल Periodic होगा वो देख लेते हैं। अभी अभी एक और चीज़ आपको, अब अभी तो आपने क्या देखा, एक सिग्नल दिया हुआ है, वो क्या है, इधर माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक चल रहा है, उसको हमने देख लिया Periodic है कि नहीं है। अभी आपको कोई बोल दे कोई एक फाइनाइट ड्यूरेशन का क्या है, साइन वेव है, यानी कि समथिंग साइन वेव यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, इस टाइप से चल रहा है, इस टाइप से चल रहा है, कहाँ तक जा रहा है, प्लस इन्फिनिटी तक जा रहा है। बट स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, यहाँ कोई समथिंग समझ लो पाई है, टू पाई, तो टू पाई से स्टार्ट होकर कहाँ तक जा रहा है, प्लस प्लस इन्फिनिटी तक जा रहा है। बट क्या इसके लिए इसकी वैल्यू क्या है, जीरो। क्या ये वाला सिग्नल Periodic होगा?
बहुत लोग बोलेंगे सर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पर फिर से सेम रिपीट हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, Periodic हो जाएगा। तो अभी इसका क्या है, कुछ कंडीशन है Periodic सिग्नल कहने के लिए, उसके लिए भी कुछ कंडीशन है। क्या कंडीशन है कि कोई सिग्नल Periodic कब होगा, उसके लिए उसको दो कंडीशन सेटिस्फाई करनी पड़ेंगी। कौन कौन सी कंडीशन है हम उसको लिख लेते हैं, आप लोग देख, देख लेना और याद कर लेना उनको क्या कंडीशन है Periodic होने के लिए। तो अभी क्या कौन कौन सी दो कंडीशन है हमारी। सबसे पहले हमको कोई भी सिग्नल देखना है, अगर उसमें Periodic एंड Aperiodic पूछ रहा है कि वो सिग्नल Periodic होगा या Aperiodic होगा, तो सबसे पहला कंडीशन हमको क्या देखना है कि वो सिग्नल है ना माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के बीच में होना चाहिए, यानी कि जहाँ भी हम देखें वो सिग्नल दिखना चाहिए। यानी क्या इनफाइनाइट मतलब हमेशा प्रेजेंट होना चाहिए, इसका मतलब यही है ना, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी यानी कि यहाँ से शुरुआत हो और यहाँ तक खत्म ही ना हो, कभी खत्म ना हो सिग्नल, यानी कि अनलिमिटेड टाइम के लिए वो क्या हो, प्रेजेंट हो सिग्नल। तो सबसे पहला कंडीशन क्या हो गया कि सिग्नल कहाँ एग्जिस्ट करना चाहिए, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी में एग्जिस्ट करना चाहिए। यानी ये नहीं होना चाहिए कि कुछ फाइनाइट ड्यूरेशन के, यानी कि कुछ कुछ सर्टेन वैल्यू से स्टार्ट हुआ then फिर जाके खत्म हो गया, तो उस टाइप का सिग्नल तो क्या Periodic होगा ही नहीं कभी। तो जब पहला कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगा कि हाँ माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी है और उसके बाद वो Periodic है कि नहीं है, तो कैसे, it must repeat itself after some amount of time that is T. जो हमने पहले देखा था कि कोई टी के टाइम टी के बाद उसका क्या हो रहा है, सिग्नल रिपीट हो रहा है, एंड टी इज, उसके बाद जो टी होगा वो क्या हो जाएगा, उसका टाइम पीरियड हो जाएगा सिग्नल का। तो पहला कंडीशन क्या है उसका कि सिग्नल हमेशा अवेलेबल होना चाहिए। सेकंड कंडीशन क्या हो गया कि वो रिपीट होना चाहिए, तो क्या हो जाएगा, वो Periodic सिग्नल हो जाएगा। अब हम एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके। तो हमारा जो टी की वैल्यू होगी, अगर कोई सिग्नल रिपीट कर रहा है फ्रीक्वेंसी के टर्म में अगर उसको लिखेंगे तो सबसे पहले टी को क्या बोलते हैं, fundamental time period, fundamental time period. और उसकी जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, two pi by omega naught. ये समझ गए आप लोग, ये किसके फ्रिक्वेंसी के टर्म में, और ओमेगा नॉट को हम क्या बोलेंगे उसका फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। ये आप लोग समझ गए। यानी कि टी क्या है, एक फंडामेंटल टाइम पीरियड है, उसको निकालने के लिए कैसे निकालना है, two pi by omega naught से निकालना है, एंड ओमेगा नॉट क्या होता है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। अभी हम एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे कैलकुलेट करना है टाइम पीरियड को, एकदम क्लियर हो जाएगा वो आपका। अब साइनोसॉइडल सिग्नल देख लेते हैं, बेसिक्स क्या होता है। साइनोसॉइडल सिग्नल को हम एक्स ऑफ टी है उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, A sine omega naught T plus phi. इस टाइप से ये क्या है, इसका जनरल फॉर्म है, किसका रिप्रेजेंट करने का, साइनोसॉइडल फॉर्म का। तो इसमें ए क्या होता है, इसका एम्पलीट्यूड होता है। ये ओमेगा नॉट टी क्या होता है, ओमेगा की क्या होती है unit, radian per second, and time की क्या होती है, सेकंड। सेकंड से सेकंड कट गया तो क्या बचा, रेडियन। रेडियन that means क्या आ गया, एक एंगल आ गया, तो इसको क्या बोलते हैं हम, फेज एंगल बोलते हैं, फेज एंगल। एंड फाई क्या होता है हमारा, फेज शिफ्ट।
तो ये आप लोग समझ गए कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। एक जनरल फॉर्म है किसका, साइनोसॉइडल वेव को रिप्रेजेंट करने का। ये क्या हो गया उसमें, एम्पलीट्यूड हो गया। ओमेगा नॉट टी को क्या बोलते हैं, फेज एंगल बोलते हैं। एंगल क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसकी यूनिट क्या आ रही है, एंगल में ही आ रही है, रेडियन में आ रही है। एंड ये क्या होता है, फाई, फाई हमारा होता है फेज शिफ्ट, दैट इज कि सिस्टम लीड कर रहा है कि लैग कर रहा है, किसमें, उसके रिप्रेजेंटेशन में, यानी जो अप्लाई कर रहे हैं हम किसी भी उसमें सिस्टम में, तो सिग्नल है कोई, सिग्नल को अप्लाई करेंगे तो वो जिस हमारा ओरिजिन पर जाना चाहिए आइडियली, लेकिन प्रैक्टिकली क्या है, ओरिजिन पर जाना पॉसिबल नहीं होता है। कोई इस टाइप का साइनोसॉइडल फंक्शन है, इसको कहाँ इस टाइप से चलना चाहिए, यानी कि ये क्रॉस कहाँ ओरिजिन पर होना चाहिए, लेकिन क्या होता है कुछ ना कुछ फेज शिफ्ट होगा, तो ये क्या इस टाइप से चलता रहेगा। तो ये समझ गए आप लोग। तो इसकी वैल्यू जो होगी वो फेज शिफ्ट, वो क्या होता है, फाई होता है। तो ये हम ऑलरेडी नेटवर्क में भी देख चुके हैं कि फाई कैसे निकालते हैं, कैसे कैलकुलेट करना है हमको, और एंड कंट्रोल सिस्टम में भी हमको पता है कैसे करना है। तो अभी हम देखेंगे कि ओमेगा नॉट टी की वैल्यू क्या आ रही है, इसको क्या बोल रहे हैं, फेज एंगल बोल रहे हैं, इसको क्या बोल रहे हैं, फेज शिफ्ट बोल रहे हैं, एंड ये हमारा क्या है, एम्पलीट्यूड है। तो ये क्या हो गया, जनरल फॉर्म हो गया किसका, साइनोसॉइडल फंक्शन को रिप्रेजेंट करने का। अब हम अगर क्या करें कि फेज एंगल क्या है हमारे का, हमारा ओमेगा नॉट टी। अब अगर हम फेज एंगल को किससे डिफ्रेंशिएट कर दें, किससे, टाइम से, यानी कि d by d t of phase angle, phase angle की वैल्यू कितनी है, ओमेगा नॉट टी, इसको पुट कर देंगे d by d t of omega naught t, तो क्या आ जाएगा, ओमेगा नॉट मिल जाएगा हमको। ओमेगा नॉट हमारा क्या है, फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है, जो हम अभी देख चुके हैं ऊपर टाइम पीरियड निकालने के लिए। तो हमारा क्या समझ में आया, अगर हम फे, फेज एंगल को क्या कर देंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो क्या मिल जाएगा हमारा, ओमेगा नॉट मिल जाएगा। तो इसको डिफ्रेंशिएट करने से ये मिला, अगर ओमेगा नॉट को इंटीग्रेट कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, फेज एंगल मिल जाएगा। ये आप लोगों को क्लियर हो गया। ये बेसिक्स है, ये पता होना चाहिए हमको। हाँ, अगर कभी क्या रहेगा, फेज एंगल दे देगा आपको, पूछेगा फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी निकालो तो या फंडामेंटल टाइम निकालो, तो क्या करना पड़ेगा आपको, उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे। डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी आ जाएगा। और टाइम पीरियड पूछ रहा है तो टी इक्वल टू क्या होता है, two pi by omega naught, ये आपको पता ही है ऑलरेडी। तो इससे हम क्या लेंगे, उसका टाइम पीरियड निकाल लेंगे। तो ये क्या हो गया, एक जनरल फॉर्म हो गया किसको, साइनोसॉइडल को रिप्रेजेंट करने का। देन अगर फेज एंगल का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा, फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी आएगी, और फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी का अगर इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा, फेज एंगल आएगा। अब क्या दिया हमको, इसका निकालना है कि ये सिग्नल Periodic है या नहीं है। अगर Periodic है तो टाइम पीरियड क्या होगा। सबसे पहले ये देखो, x of t equal to कितना दिया है, four sine three hundred pi t. Sine के अंदर कुछ भी हो, मतलब इस टाइप का आपको सिग्नल दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा, ये Periodic सिग्नल होगा। प्रोवाइडेड अगर साइन के अंदर टी की जगह रूट टी लिखा हुआ है, यानी स्क्वायर रूट ऑफ टी लिखा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, वो Periodic नहीं होगा। वो हम आगे देख लेंगे क्यों नहीं होगा। लेकिन अगर आपको एक केवल एक साइन दिख रहा है और उसके अंदर समथिंग दिख रहा है, इंटू टी दिख रहा है, तो वो क्या होगा, Periodic होगा। इतना आप पक्का समझ लो। अगर उसके अंदर क्या है, रूट टी है, तो क्या हो जाएगा, वो Periodic नहीं होगा। उसको हम आगे देख लेंगे क्यों नहीं होगा, वो समझ लेंगे। तो अभी क्या हो जाएगा, ये सिग्नल तो क्या हो गया, Periodic हो गया।
Periodic हो गया तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, t equal to two pi by omega naught, और ओमेगा नॉट टी की वैल्यू कितनी है, थ्री हंड्रेड पाई टी, टी से टी कैंसिल, तो ओमेगा नॉट की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री हंड्रेड पाई। तो क्या आ जाएगा time period, t equal to two pi divided by three hundred pi, pi से पाई कैंसिल, ये कितना बचेगा वन फिफ्टी, यानी कि t equal to one by one fifty second. ये क्या आ गया, टाइम पीरियड आ गया इस सिग्नल का। ये आप लोग समझ गए। अभी क्या हमने देखा कि कोई सिग्नल दिया है उसका टाइम पीरियड कैसे निकालना है। सबसे पहले क्या फाइंड करना है, Periodic है कि नहीं है। तो Periodic आपको क्या बताया आपको अभी कि साइन की एक टर्म दिख रही है एंड उसके अंदर टी है, तो क्या हो जाएगा, वो Periodic हो जाएगा। अगर स्क्वायर रूट ऑफ टी होगा तो क्या हो जाएगा, वो Periodic नहीं रहेगा। ये हम अभी आगे जाके देख लेंगे, आपको बताया है। तो इसका टाइम पीरियड निकाल लिया आपको, ये बेसिक था कि कैसे टाइम पीरियड निकालना है कोई Periodic सिग्नल का। अभी हम आगे और कंटिन्यू करेंगे क्या एग्जाम्पल वगैरह उसके। अब नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्या दिया हमारा, x of t equal to five cos ten pi t plus five by four. अभी क्या आपको बोला कि साइन या कॉस कुछ भी हो उसके अंदर आपको केवल टी के टर्म में कुछ भी दिख रहा है, यानी कि अगर रूट टी नहीं दिख रहा है तो क्या हो जाएगा, वो सिग्नल Periodic हो जाएगा। Periodic हो जाएगा तो इसका टाइम पीरियड निकालना है। अब इसमें देखो ये क्या दिख रहा है, पाई बाई फोर, ये क्या है हमारा फेस एंगल। फेस एंगल क्या होता है, फाइव। फेस एंगल नहीं है, ये क्या होता है, फेस शिफ्ट होता है। फेस शिफ्ट है तो क्या हो जाएगा ये फाइव। अब ये क्या हो रहा है, कोई भी सिग्नल को अगर मैं शिफ्ट कर दूंगा तो उससे क्या उसका पीरियोडिसिटी चेंज हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ना ही तो हम उसका शेप चेंज कर रहे हैं, ना ही उसको कंप्रेस कर रहे हैं, ना ही एक्सपांड कर रहे हैं। तो क्या हो जाएगा, सिग्नल तो सेम रहेगा, बट क्या हो जाएगा कि जो ओरिजिन से स्टार्ट होना था इसको इस टाइप से था, ये कॉस में है तो क्या इस टाइप से रहेगा, इस टाइप से रहेगा, ये इन्फिनिटी तक रहेगा, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। अब क्या हो रहा है, प्लस पाई बाई फोर है, पाई बाई फोर की वैल्यू कितनी होती है, pi by four multiply by, यानी कि वन एट्टी से रिप्लेस कर देंगे इसको तो कितना हो जाएगा ये नाइन्टी बाई टू, यानी कि फोर्टी फाइव डिग्री। तो ये क्या हो जाएगा, प्लस है, प्लस है, that means forty five degree shift यहाँ हो जाएगा, right side left side shift हो जाएगा सिग्नल। ये एक्स ऑफ टी है, इस लेफ्ट साइड शिफ्ट हो जाएगा, that means इसको कैसे रिप्रेजेंट कर देंगे अभी, ये इस टाइप का आ जाएगा। ये समझ गए आप लोग कि शिफ्ट करने से क्या हो जाएगा, रहेगा तो कहाँ, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक ही रहेगा, लेकिन क्या हो जाएगा, बस शिफ्ट हो गया। शिफ्ट करने से उसमें कुछ उसकी प्रॉपर्टी में फर्क नहीं पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, अभी क्या निकालना है, इसका टाइम पीरियड निकालना है। तो टाइम पीरियड निकालने के लिए हमारे पास सिग्नल क्या है, x of t five cos ten pi t plus pi by four. अब ये क्या है, ओमेगा नॉट टी है, omega naught t equal to कितना है, टेन पाई टी, टी से टी कैंसिल, तो ओमेगा नॉट की वैल्यू कितनी आ गई, two pi, sorry ten pi. Omega naught की वैल्यू कितनी आ गई, टेन पाई। अब क्या निकालना है, टाइम पीरियड इक्वल टू कितना होता है, Two pi by omega naught. तो two pi divided by ten pi, two pi से पाई गया, टू फाइव या टेन, तो कितना बचा वन पॉइंट फाइव, यानी कि जीरो पॉइंट टू सेकेंड क्या आ गया, इसका टाइम पीरियड आ गया। ये जो फंक्शन दिया था उसका टाइम पीरियड कितना आ गया, जीरो पॉइंट टू सेकेंड, और यही हमको क्या निकालना था। तो क्या हो गया, अभी क्या हमने देखा बेसिक इसका कॉन्सेप्ट कि शिफ्टिंग करने से उसके टाइम पीरियड पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इतना आप लोग समझ गए। टाइम पीरियड उसका क्या रहेगा, सेम रहेगा। अगर इसमें शिफ्टिंग यानी कि फाई का कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा सिग्नल में, चाहे वो फेज शिफ्ट हो या ना हो, तो ये क्या हो गया, हमारा टाइम पीरियड निकल गया। एंड टाइम पीरियड जो फेज शिफ्ट होता है उससे इंडिपेंडेंट रहता है। ये हमको समझ में आ गया। अभी हमने क्या देख लिया कि Periodic सिग्नल लेके देख लिया, उसका टाइम पीरियड निकाल के देख लिया, कैसे टाइम पीरियड निकालना है, क्या होता है, T equal to two pi by omega t omega naught. तो क्या हो जाएगा, उससे टाइम पीरियड आ जाएगा। ओमेगा नॉट क्या होता है उसका, ओमेगा नॉट टी क्या होता है, फेज एंगल होता है। अभी हम क्या देख रहे हैं कि कॉम्बिनेशन ऑफ Periodic सिग्नल, यानी कि दो या तीन या जितने भी आपके Periodic सिग्नल हैं उनको आप क्या ऐड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं मतलब क्या हो जाएगा, हर किसी टाइम पीरियड का क्या हो जाएगा, हर किसी फंक्शन का अलग अलग टाइम पीरियड रहेगा, मे बी सेम भी हो सकता है दोनों दो सिग्नल का टाइम पीरियड। तो क्या हो गया, अगर दो सिग्नल को ऐड कर रहे हैं तो रिजल्टेंट सिग्नल जो आएगा वो Periodic होगा कि Aperiodic होगा, वो किस पर डिपेंड करेगा, उसके टाइम पीरियड पर डिपेंड करेगा। यानी कि क्या कंडीशन है कि इनका जो रिजल्टेंट है वो Periodic होगा कि नहीं होगा, उसके लिए क्या कंडीशन है, will be periodic if the ratio of individual time constant, individual time constant इधर है ना, individual time period is rational number. यानी रेशनल नंबर क्या होता है ये तो आपको ऑलरेडी पता होगा, नहीं पता होगा तो अभी आपको बता देंगे। पहले आप कंडीशन क्या समझ गए, कंडीशन समझ लीजिए कि दो सिग्नल हैं, उन दोनों का टाइम पीरियड अलग अलग है या सेम भी हो सकता है, तो उन दोनों टाइम पीरियड का जो रेशो होगा वो क्या होना चाहिए, एक रेशनल नंबर होना चाहिए। ठीक है, अभी हम एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। अभी क्या हुआ है कि एक सिग्नल दिया हुआ है एक्स ऑफ टी, ये फर्स्ट अगर हम इसको समझ लें, इसको सेकंड समझ लें, यानी इसको क्या थर्ड समझ लें। पहले तो ये देखो, ये तीनों क्या है, इंडिविजुअली क्या है, Periodic सिग्नल है। क्यों Periodic है, क्योंकि कॉस के अंदर टी वाली टर्म आ रही है तो क्या हो जाएगा, Periodic हो जाएगा। साइन के अंदर टी वाली टर्म आ रही है तो क्या हो जाएगा, Periodic, एंड सेम इधर। तो इन तीनों का क्या होगा, टाइम पीरियड होगा T one, T two and T three. अब क्या हो रहा है, इन तीनों को ऐड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं तो तीनों का टाइम पीरियड का जो फाइनल सिग्नल मिलेगा वो अगर Periodic होगा या Aperiodic होगा, किस टाइप का होगा, उसको चेक करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, रेशो निकालना पड़ेगा किसका, टाइम पीरियड्स का। यानी कि कोई भी दो टाइम पीरियड निकाल लें, T one by T two निकाल लें या फिर T two by T three निकाल लें या T one by T three निकाल लें, तो इसका जो रेशो होना चाहिए वो क्या होगा, रेशनल नंबर।
तो क्या हो जाएगा, सिग्नल हमारा क्या हो जाएगा, Periodic हो जाएगा। ये आप लोग समझ गए। इसका कहने का कंडीशन का मतलब ये था कि कंडीशन क्या कह रही है हमारी कि कोई भी सिग्नल है उनको हम ऐड कर रहे हैं, जो Periodic सिग्नल है उनको ऐड कर रहे हैं, तो उनका जो रिजल्टेंट सिग्नल होगा वो Periodic कब होगा, जब उसका जो टाइम कांस्टेंट का रेशो है वो क्या आ जाएगा, एक रैशनल नंबर आ जाएगा। तो अभी हम इस न्यूमेरिकल को सॉल्व कर लेते हैं और पता चल जाएगा हमारा, और आपके जो डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे इसमें। अब अगर ये दोनों इन सब का टाइम पीरियड का जो रेशो आ रहा है वो रेशनल नंबर आ गया, रेशनल नंबर आ गया, that means कि रिजल्टेंट सिग्नल क्या होगा, Periodic होगा। लेकिन जो Periodic सिग्नल होगा उसका टाइम पीरियड क्या होगा, टाइम पीरियड यानी कि रिजल्टेंट सिग्नल जो होगा ऐड करने का फाइनल टी फाइनल जो होगा उसका टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, LCM of T one comma T two comma T three, और अगर ज़्यादा टाइम पीरियड मतलब बहुत सारे सिग्नल हैं तो उन सबका जो एलसीएम होगा वो फाइनल उसका क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड हो जाएगा, फाइनल सिग्नल टाइम पीरियड। ठीक है, अभी हम न्यूमेरिकल को थोड़ा टाइम में करेंगे। अभी पहले ये देख लेते हैं कि रैशनल नंबर होता क्या है एग्जैक्टली, कि रैशनल नंबर से आप लोग क्या समझ रहे हैं और होता क्या है, कहीं दोनों अलग अलग तो नहीं है, इसलिए हम उसको क्लियर कर लेते हैं पहले, then हम न्यूमेरिकल अटेम्प्ट करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि क्या रैशनल नंबर क्या होता है। तो रैशनल नंबर क्या होता है हमारा, रैशनल नंबर मीन्स कि कोई ऐसा, ऐसा नंबर जिसको हम क्या पी वाई क्यू के फॉर्म में लिख सकें, यानी कि पी वाई क्यू के फॉर्म में लिख सकें, उसको क्या बोल देंगे हम, रैशनल नंबर बोल देंगे। और अगर हम दूसरी भाषा में बात करें, मतलब दूसरे तरीके से पूछें कि रैशनल नंबर क्या होता है, तो पहला तो क्या हो गया, अगर हम उसको पी वाई क्यू के फॉर्म में लिख सकें तो क्या हो जाएगा, वो रैशनल नंबर हो जाएगा। और क्या हो गया, अगर उसको इंटीजर के यानी उसके फॉर्म में लिखना है, पॉइंट के फॉर्म में, तो क्या से लिखेंगे कि कोई एक नंबर है उसको क्या होगा कि अगर हम उसको क्या इंटीजर के फॉर्म में लिखें, यानी कि इंटीजर मीन्स डेसिमल के फॉर्म में, और पी वाई क्यू को हम जब अगर उसके किसके डेसिमल के फॉर्म में लिखें तो वो डेसिमल कैसे होना चाहिए, या तो वो टर्मिनेटिंग होना चाहिए या क्या होना चाहिए, रिपीटिंग होना चाहिए। That means वो क्या हो जाएगा, हमारा एक रैशनल नंबर हो जाएगा। जैसे हम एग्जांपल देखें कि लिखा है one by three, that means क्या zero point three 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 three, ये क्या हो जाएगा हमारा एक रैशनल नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा रैशनल नंबर, क्योंकि ये क्या है रिपीटिंग है, रिपीटिंग है that means rational number है। और अगर आपको लिखा है ten by twenty, ten by twenty यानी कि वन बाई टू यानी कि कितनी जीरो पॉइंट फाइव, तो ये भी क्या हो जाएगा, एक हमारा रैशनल नंबर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये क्या हो गया, टर्मिनेट हो गया। यानी कि कोई भी नंबर जो डेसिमल में टर्मिनेटिंग हो या रिपीटिंग हो वो क्या हो जाएगा, हमारा रैशनल नंबर हो जाएगा। जैसे कि आपको लिखा है पाई, पाई की वैल्यू कितनी होती है थ्री पॉइंट वन फोर समथिंग, ये कभी रिपीटिंग भी नहीं होती है, ना ही कभी क्या होता है टर्मिनेटिंग होता है, तो ये क्या हो जाएगा, इरेशनल नंबर हो जाएगा, यानी कि रैशनल नंबर नहीं रहेगा। तो आपको रैशनल नंबर इरेशनल नंबर में समझ में आ गया मतलब क्या होता है, क्योंकि हम इसी का यूज करके जो फाइनल हमारा टाइम निकालना है, टाइम पीरियड उसका, उसका टाइम पीरियड निकालेंगे एंड पहले ये पता करेंगे कि वो क्या है, Periodic है कि नहीं है। Periodic पता करने के लिए क्या है कि उसका जो रेशो है टाइम कांस्टेंट का वो क्या आना चाहिए, एक हमारा रेशनल नंबर आना चाहिए। तो अभी हम न्यूमेरिकल पे आते हैं। जैसे इसका टाइम पीरियड अगर हम निकालेंगे पहले वाले का, तो इसका टी वन की वैल्यू कितनी आएगी, T one equal to two pi by two pi यानी कि वन, टी वन की वैल्यू वन आ गई। टी टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू पाई बाय सिक्स यानी कि पाई बाय थ्री। अब ये देखो जब T one by T two का रेशो निकालोगे तो कितना आएगा, one by five by three यानी कि थ्री बाय फाइव। एक पाई आ गया, पाई क्या है, एक आपका इरेशनल नंबर है, तो क्या आ जाएगा फाइनल आपका पूरा जो आएगा फंक्शन वो इरेशनल आ जाएगा। इरेशनल आ गया दैट मीन्स क्या हो गया, Periodic नहीं रहा, नॉन Periodic हो गया यानी Aperiodic हो गया। तो ये Aperiodic सिग्नल हो गया। तो आप लोग ये समझ गए। अब क्या होगा, अगले लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे कि इसके और न्यूमेरिकल देखेंगे Periodic एंड Aperiodic के, उसके बाद हम आगे जो हमारा क्लासिफिकेशन है उसको कंटिन्यू करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।